दो साल का था जब मेरे पेरेंट्स मुझे तीन दिन की मेरी नवजात बहन के साथ छोड़ गए थे आठ साल के उम्र में गुबारे बेचने और बाल मज़ूरी करते हुए बड़ा हुआ वहां से नैशनल अवर्ड पाने और उनाइट नेशन तक पहुँचने का सफर किसी रोलर कोस्टर राइट से कम नहीं रहा दिल्ली के सबसे हाईली क्राइम प्रोन से स्लम में रहेकर बड़ा हुआ गुबारे बेचने के दोरा नशा करने वाले लड़को दोरा पैसे चीनने के लिए बुरी तरीके से पीटा गया बस वहीं से नशा करने वाले लड़को को खेल में इन्वाल करके नशे से दूर करने के लिए दिल्ली पुलिस का हाथ थाम लिया वहीं से 13 साल की उम्र में मेरे समाजिक कार्यों की यात्रा की शुरुआत हुई जिसके बाद फिर कभी पीछे मुड़कर देखने का मौका नहीं मिला गार्जन के रूप में नौ जवान बुआ ने मुझे पालने के लिए अपनी शादी नहीं करने का फैसला करके समाजिक लड़ाई मूल ले ली मुझे बढ़ा किया और बुरी संगत से बचाते हुए मुझे रखा सुभा शाम छोटू के रूप में काम करना और दोपहर में मुनसिपल स्कूल में पढ़ाई करते हुए कई भयानक मंजरों से लड़ते हुए कई बुरी यादों के साथ बढ़ा हुआ हूँ उत्पीडन और संगर्ष के वोपल आज जब भी याद आते हैं तो वस सहम जाता हूँ सोचता हूँ लेकिन फिर एक ठैंक्स निकलता है उस ना दिखाई देने वाली ताकत के लिए जिसने कभी जुनून और विश्वास को कम नहीं होने दिया मेरी पूरी संगर्ष यात्रा जानने और सीधे सवाल पूचने के लिए आप मुझसे मिल सकते हैं Flexi Strong Talks के अगले कारे करम में So join me to hear my story of transforming adversities into possibilities in the next episode of Flexi Strong Talks Ashyam Steel Initiative Thank you so much